आज मार्शल की बात करता हूँ कि कोहरा पड़ेगा, ठंड होगा, कौन सी बेटी बहन बस के अंदर सफर कर सकती है? इसी निर्भया कांड में इतना बड़ा दर्दनाक बलात्कार हुआ और पूरी Delhi दहल गई नहीं, पूरा भारत दहल गया और इतना बड़े बड़े आंदोलन हुआ, ये सरकार आई केजरीवाल की जो हम बसों में मार्शल देंगे।
मैडम हमारी कुछ मांगे नहीं है, बस हमारी एक ही मांग है, हमें वापस हमारी नौकरी वापस दी जाए।
बिल्कुल मैम पूरा बजट बिगड़ गया है बच्चों की फीस है घर परिवार कैसे चलेगा वो हमें भी नहीं पता है। जैसे तैसे करके चला रहे इधर उधर से लेके। चाहिए हमें हमारा रोज़गार हमें वापस दिया जाए।
लगातार मेरे पे मैसेज आते हैं, कॉल आती है कि आदित्य भाई आज मैं सुसाइड कर रहा हूँ, पंखे के पंखे पे लटका हुआ हूँ।
हमारे को रखते समय वो एक्ट कहाँ चला गया था?
तो आज आपकी बेटी भी यही सोचती होगी कि कल को मैं बस में सफर करूंगी तो कहीं ना मैं भी अनसेफ फील करूंगी।
नशा है, नशे की वजह से लोग कुछ भी करने को उतारू हैं। किसी
आज अगर कोई डिजास्टर बड़े पैमाने पे हो जाता है तब भी ये यही कहेंगे कि ये निष्काम वाले हैं जी, ये दो, दो से चार घंटे की अपनी सर्विस देंगे, चले जाएंगे।
मैडम आज असुरक्षित हैं और घर को चलाना बड़ा मुश्किल हो गया।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Dilli24 और मैं हूं आपके साथ अनुष्का नामदेव। ये सामने देख रहे हैं आप, ये सचिवालय है जहां Delhi के अधिकारी काम करते हैं, यहीं पर इनके ऑफिसेस हैं। ध्यान से देखिए उस तस्वीर को, ये सचिवालय को, और उसके जस्ट सामने की तस्वीर हम दिखाते हैं जहां सड़कों पर प्रदर्शनकारी बैठे हैं और ये वही लोग हैं जो डीटीसी बसों में तैनात marshals हैं, जो हमारी सुरक्षा को लेकर खड़े रहते हैं। आज हम जो सेफ फील कर रहे हैं इन्हीं लोगों की वजह से सेफ फील करते थे। और थे वर्ड मैं क्यों लगा रही हूं, क्योंकि आज उन्हीं डीटीसी बसों में ये लोग नहीं दिख रहे हैं। और क्यों? क्योंकि इन्हें छह महीने से वेतन नहीं मिला है। इनकी सैलरी ना मिलने के कारण ये सभी प्रदर्शन कर रहे हैं, सचिवालय के सामने protest कर रहे हैं। और ये चेहरे देखिए आप, मैं पूरा मामला भी बताऊंगी, लेकिन ये पहले चेहरे देखिए, ये मायूस चेहरे देखिए जो सुबह से लेकर रात तक इस कड़कती ठंड में, Delhi की कड़कती ठंड में बैठे रहते हैं। और इनकी नम आंखें देख सकते हैं आप कि कितने दुख में हैं। तो क्या इनकी मुख्य मांगे हैं, किन मांगों को लेकर ये सड़कों पर बैठे हैं, ये सब हम इनकी जुबानी सुनेंगे, इनका दर्द हम इनकी जुबानी सुनेंगे। और आपको एक बड़ी बात बता दूं, आज फोर्टी नाइन्थ वो डे है, यानी कि उनचासवें दिन हो गए हैं इन सभी लोगों को इन सड़कों पर, सड़कों पर बैठे हुए प्रदर्शन करते हुए। आज डीटीसी बसों में हमें ये लोग नहीं दिखाई देंगे, तो कहीं ना कहीं डर भी है आगे सेफ्टी को लेकर। निर्भया कांड आपको याद है, वही कांड जिससे सोचकर, जिससे सुनकर रूह कांप जाती है। और उसी के बाद जैसे केजरीवाल सरकार यहां सत्ता में आई Delhi में, उसके बाद इन सभी marshals को तैनात किया गया।
ये civil defence volunteers हैं जिन्हें बस में, डीटीसी बसों में तैनात किया गया। किसके लिए? आपके लिए, Delhi वालों आपके लिए, महिलाओं के लिए। और आज यही असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। चलिए इन्हीं का दर्द, इन्हीं की जुबानी सुनते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अमित कुमार है।
अमित।
जी।
अमित, आप भी 49 डेज से बैठे हुए हैं, उनचास दिन हो गए आपको।
रेगुलर हम लोग बैठे हुए हैं, जब तक हमारा रोज़गार नहीं मिलता जब तक हम यहाँ बैठे रहेंगे। और हम यही चाहते हैं कि हमारा रोज़गार जितना जल्दी हो उतना जल्दी हमें मिले।
आपको नहीं लगता जैसे देखिए Delhi को पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं दिया गया और वहीं केजरीवाल और एलजी के बीच के विवादों के चक्कर में आप लोगों की मांगे पिस रही हैं,
जी हमारा तो मिसयूज़ की, किया गया है दोनों सरकारों ने मिलकर करा। हम दोनों को ही बोल रहे हैं कि हमारा रोज़गार दो हमारे को कोई भी दे हम उसके सपोर्ट में हैं। जो हमारा रोज़गार देगा हम उसके सपोर्ट में हैं।
और आप भी अड़े रहेंगे, आगे भी बैठे रहेंगे।
बिल्कुल। हम लोग यहीं बैठे रहेंगे जब तक हमें रोज़गार नहीं मिलता।
सैलरी आपकी भी आ गई, लेकिन आप वही अल्टीमेटम दिया गया था कि आप अब कल से नहीं आएंगे काम पे।
मैम कोई भी नोटिस नहीं दिया कुछ नहीं दिया हमें सीधा निकाल दिया गया इकतीस तारीख को इकतीस अक्टूबर को 2023 में।
आ, ये आपका नाम क्या है?
ओम प्रकाश सिंह।
ओम प्रकाश। ओम प्रकाश के बैनर में लिखा है, हमने सिविल डिफेंस में भर्ती होने वालों को प्रशिक्षण दिया है, मैं Delhi नागरिक सुरक्षा पीटीआई हूं, हमें हमारा रोजगार से वंचित मत करो, हमारा रोजगार वापस दो। हर किसी के बैनर में यही लिखा है, हमारा रोजगार वापस दो, रोजगार वापस दो। कब से बैठे हैं? आपको भी वही उनचास दिन हो गए।
जी जी फोर्टी नाइन डेज हो गए हैं आज, सत्ताईस तारीख।
सरकार सुन तो नहीं रही है, फिर भी बैठे रहेंगे।
सरकार नहीं सुन रही है, मगर सुनेगी, कब तक नहीं सुनेगी। हमें पता है, हमारे पिताजी ने यही बताया कि बेटा हर कोई सुनता है, मगर समय आने पे हर कोई सुनेगा।
तो आप भी वो एक दिन का वेट कर रहे हैं कि वो एक दिन आएगा और सरकार सुनेगी।
जी जी जी, सुनेंगे, ज़रूर सुनेंगी, हमें पूरा विश्वास है और Delhi सरकार से हमें बहुत उम्मीदें हैं।
कब से काम कर रहे हैं आप?
जी, मैं पिछले छब्बीस सालों से हूँ इसमें।
26 साल।
जी, नाइन्टी सेवन की भर्ती है मेरी और इसमें मैंने काफ़ी सारे कोर्स किए हैं और मैं एज ए पीटीआई रहा हूँ और रहूँगा भी आगे भी।
तीस अक्टूबर को हमें नौकरी से हटा दिया गया। अचानक ही कोई भी हम कभी कोई भी अभी प्राइवेट कंपनी में अगर जॉब करते हैं वो भी हमें दो से तीन महीने का अल्टीमेट देती है। इन्होंने हमें कोई अल्टीमेट भी नहीं दिया मैम। अब हमारे तो सिर्फ एक यही है कि जब तक हमें रोज़गार नहीं मिलेगा हम अप यहीं बैठेंगे और अपना रोज़गार लेके ही जाएंगे मैम।
आप मैरिड हैं?
नो मैम, मैं अनमैरिड हूँ।
और आपको आपको नहीं लगता कि आप इतनी कड़कती ठंड में बैठती हैं, आपको भी आगे की लाइफ के बारे में आप नहीं सोचती हैं?
मैम क्या सोचे, इन्होंने तो सोचने पे मजबूर कर दिया है। जिसके जिससे हम अपने आगे की लाइफ चलाते हैं उन्होंने वही रोज रोटी रोज़गार छीन लिया है हमारा।
और रोजगार आपको भी वापस चाहिए, तब तक आप अड़े रहेंगे, यहीं बैठे रहेंगे।
जी, अड़े रहेंगे, जब तक रोज़गार नहीं मिलता तब तक हम अड़े रहेंगे।
बिल्कुल। क्या नाम है आपका, क्या कर रहे हैं, कौन सा फॉर्म भर रहे हैं? ये
कोई सा फॉर्म नहीं है मैम ये तो ऐसे।
दूसरी जगह नौकरी देख रहे हैं?
नहीं दूसरी जगह कहाँ देखेंगे?
नहीं नहीं जो यहाँ मांग हो रही है उसी कागज़ को हम लोग दे रहे हैं।
उसी के हाँ।
2014-15 से हम लोग लगे हुए हैं, 10 साल सेवा करे हैं और अचानक एलजी और मुख्यमंत्री के बीच में हम पीस रहे हैं।
तो मतलब आपको लगता है कि केजरीवाल और एलजी की बीच के विवादों के बीच में आपकी मांगे पिस रही हैं?
जी हाँ, बिल्कुल।
मांगे पीस रही है और लड़के बेरोजगार बैठे हुए हैं। अब इस उम्र में जो उन्होंने भर्ती निकाला है उसमें कहाँ ये जा सकते हैं क्या, उसमें दौड़ सकते हैं?
ये आप रिटायर्ड हैं?
नहीं जी हूँ जारी है ड्यूटी में था।
कार्यरत हैं अभी।
रिटायर कोई नहीं है।
अच्छा, रिटायर्ड कोई नहीं बैठा हुआ है, सारे कार्यरत हैं।
नहीं। हाँ हाँ। 2015 से इसमें ड्यूटी में थे हम लोग। अचानक अरविंद केजरीवाल इकतीस अक्टूबर को नोटिस, इसके साथ ही 40 अदर डिपार्टमेंट लड़के थे उनको भी निकाल दिया गया। उसके बाद से 27 तारीख से हम लोग बैठ रहे हैं, आज उनचास दिन हो गया है हड़ताल पर बैठे हुए हैं। देखते हैं कब तक सुनते हैं।
आप लोग हमें सेफ फील कराते हैं, Delhi वालों को सुरक्षित महसूस करवाते हैं। अब आज वो दिन आया जब आप असुरक्षित महसूस कर रहे हैं।
बिल्कुल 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 मैडम, आज असुरक्षित हैं और घर को चलाना बड़ा मुश्किल हो गया है। बच्चे इसी समय में उनका पठन पाठन हो रहा है, एग्जाम आ रहा है, उनका फीस जमा करो, उनको भेजो, मतलब बहुत ही डिफिकल्टियाँ आ रही हैं।
आप में से किसी की बेटी है? आपकी बेटी है?
जी हाँ, बेटी है।
तो आज आपकी बेटी भी यही सोचती होगी कि कल को मैं बस में सफर करूंगी तो कहीं ना मैं भी अनसेफ फील करूंगी।
मैम आप जैसे जो है ना रोडों पर लड़कियों से पूछा जाए तो आज भी वो कहते हैं कि हम अनसेफ मतलब फीलिंग करते हैं, हमें मार्शल चाहिए।
वो ये कहते हैं कि हमें मार्शल चाहिए, मार्शल होने
और अगर मार्शल आप डीटीसी बसों में कहीं दिखेंगे भी नहीं, आप लोग सब यहाँ बैठे हुए हैं, तो क्या देश की बेटी असुरक्षित है आज?
बिल्कुल।
बिल्कुल असुरक्षित हैं।
तो अपनी मांगों को लेकर अड़े रहेंगे, रोजगार इनको चाहिए और रोजगार ये अपना हक लेकर रहेंगे, क्योंकि बिना अल्टीमेटम के इनको उनके रोजगार से निकाला गया। और भी लोगों से बात करेंगे। आदित्य, क्या नाम है आपका? आदित्य
जी जी मैम नमस्ते। आप कम से कम दूसरी बार आए, आपका बहुत स्वागत है। आज मार्शल की बात करता हूँ कि कोहरा पड़ेगा, ठंड होगा, कौन सी बेटी बहन बस के अंदर सफर कर सकती है? मैं आए दिन की वीडियो देख रहा हूँ, कभी ब्लेड, कभी ड्राइवर के ब्लेड लग रहा है, कभी कंडक्टर के लग रहा है, कभी हाथापाई हो रही है, कभी सवारियां लड़ रही हैं और कभी कभी कोई छेड़छाड़ कर रहा है महिलाओं के साथ में। क्या बुरी स्थिति है Delhi के अंदर में। Delhi बहुत क्राइम, क्राइम हो चुका है और यहाँ पर इतना नशा है, नशे की वजह से लोग कुछ भी करने को उतारू हैं, किसी की इज्जत से प्यार नहीं करते। मैं कई सारी वीडियो में आपको दिखा दूं, किसी भी बहन बेटियों के साथ में कोई भी, मतलब मैं कह रहा हूँ सुरक्षित नहीं है। पहले जब मैं कहता हूँ मार्शल नहीं हुआ करते थे, मैं आपको बताता हूँ Delhi के अंदर में क्या घटना होती थी कि सात बजे के बाद छह बजे, जैसे छह बजते थे, कोई भी डीटीसी बसों के अंदर सफर नहीं करता। फिर ये मुख्यमंत्री साहब आए, इन्होंने कहा कि हम Delhi, Delhi के बसों में मार्शल देंगे कि Delhi की जो ह्यूमन सेफ्टी है वो क्लियर हो सके कि भाई Delhi आज वो कहाँ पर ह्यूमन सेफ्टी, आज उसी ठंड के महीने में क्या स्थिति, कल को किसी बेटी बहन के साथ में कोई भी ऐसी अनहोनी हो जाए, किसी बेटी बहन के साथ में, किसी माता बहन के साथ में, तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? मुख्यमंत्री जी होंगे, एलजी होंगे, प्रधानमंत्री होंगे? मुझे इस चीज का सब, सब, सब शब्द शब्दों में बता दे कि उसका जिम्मेदार कौन होगा। भाई मैं कहता हूँ मार्शल से कोई, कोई आप क्राइम रेट देखो, आज क्राइम रेट कितना बढ़ रहा है Delhi के अंदर में, बहुत ज्यादा क्राइम बढ़ रहा है मैडम आपको बताऊं। और बसों के अंदर जैसी लगाया था उन्होंने, हाई कोर्ट के अंदर में ये दिया था कि Delhi के अंदर में Delhi पुलिस ने भी दिया और डीटीसी ने दिया कि मार्शल लगाने से इतना क्राइम रेट कम हुआ है Delhi का, जो बसों के अंदर में आए दिन जो छेड़छाड़ की घटना थी वो बिल्कुल ही खत्म हो गई थी, कोई छेड़छाड़ की घटना नहीं थी, कोई भी ऐसी मतलब बुजुर्गों को या किसी चीज़ को कोई भी दिक्कत नहीं थी। आज देखो Delhi के अंदर क्या स्थिति पैदा होगी और बसों के अंदर ये ठंड का महीना आ रहा है, कौन बेटी बहन अपनी भेजेगा। आज आपने कहते हैं टिकट फ्री है जी, टिकट फ्री हो जाएगा जब उसको सेफ्टी नहीं मिलेगी, सुरक्षा नहीं मिलेगी, पाँच सौ हजार रुपये का ओला उबर करेंगे, ऑटो करेंगे तब जाके वो घर पहुंच जाएंगे। ठंड के महीने में ऑटो में बैठेंगे कितनी ठंड लगेगी।
लेकिन ओला उबर तो खुद ही अनसेफ फील कर रहे हैं, इतने केसेस आ गए हैं अब उसके।
जी मैं।
सिर्फ केजरीवाल का एक आवाज सुनने के लिए बैठे हैं, एक डिसीजन, वो समाधान सुनने के लिए बैठे हैं कि कब एक डिसीजन हो और कब इनको रोजगार मिले और ये वापस अपने जॉब पर हंसी हंसी खुशी जाएं और अपने परिवार को भी संभालें। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे Dilli24 को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।